तो आफ्स ह aging एनि और बी बात बात करते हैं आज रॉक हे एपिसोट के शुरुवात कैविन ओवन्स और सेमी जैन करते हैं वो रिंग में आ कर रोमन रेंज और सो लो सिक्वा के अगेंस लडने को लेकर के बात करते हैं सेमी जन कहते हैं कि वो मैच के लिए काफी एक्साइटेड है और मैं शुरुवात में इस मैच के बारे में जान करके पता चलके चौक गया था सेमी जन ने कहा कि ट्राइवल चीफ से बदला लेने का मुझे अब मौका मिलेगा केवन ओवन्स और सेमी जन दावा करते हैं कि रोमन रेंस चीटिंग करते हुए अब तक आ गया है और वो ये भी मानते हैं कि काफी टाइम से उन्हें कोई हराबी नहीं पाया है सेमी जन ने रोमन रेंस को यहां साइको बोल डाला अब जज्मेंटे की यहां एंट्री होई और कैवन ओवन्स ने माइक लेकर कहा कि वो ब्लड लाइन और जज्मेंटे से परिशान हो गए है उन्होंने फैक्शन को लड़ने के लिए रिंग में बोलाया मतलब एक तरह से उन्होंने चैलिंज करा डेमिन प्रीस लड़ने आगे आए भी लेकिन फिन बैलर ने उन्हें रोक लिया अब इनके बीच बैस वगेरा होई डॉमिनिक मिस्टीरियो को जवर्जस भू का सामना करना पड़ा क्राउट से जो की वो हमेशा करता है बाद में एक इनके बीच ब्रॉल देखने को बिला और जज्जमेंट डेको रिंग से खदिर दिया गया इसके बाद मैं मिस्ट वर्सिस नाका मूरा के बीच एक मास देखा नाका मूरा ने अच्छे से इस मैच में मिस्ट को लते आया मिस्ट भी कुछ कम नहीं पड़े उन्होंने भी अच्छा गॉम्टीश नाका मूरा को दिया महीं अच्छा मास दिखा हैं दोनों सूपरस्टार के बीच में मिस्ट ने एक टाइम नाका मूरा की आँखों को हिट करा फिनिशर लगा के पिन करा बट नाका मूरा ने पैर से रोग को टच कर लिया इसके बाद नाका मूरा ने किन्शाशा दे के पिन करा और मिच को इस मैच में हरा दिया अब बैक स्टेज एडम पियर्स के पास सॉनिया डैविल, चैल्सी ग्रीन और रकील रोडरिगेस देखने को मिली अब चैल्सी ग्रीन और सॉनिया डैविल, इससे सुनकर के काफी यादा निराश हो गई इसके बाद रकील रोडरिगेस ने चैल्सी ग्रीन के खिलाफ सिंगल मैच लड़ने के लिए ओफर दिया एडम पियर्स ने इस मैच को ऑफिशल भी कर दिया अब बैकिस्टेज हमें कौरी ग्रेव्स का सैथ रोलिंस के साथ सिट डाउन इंटर्व्यू देखने को मिला इस वीडियो सेग्मेंट में सैथ रोलिंस एनेक्स्टी में सक्सेस के बारे में यहां पे इंटर होती हुई दिखाई दी गंथर आके एन और अउस स्टीविल पर चड़ गए लोड़िक काईजर ने हर बार की तरह गंथर गंथर गो यहां पर अपने अंदाज में इंट्रोड़ूस करा और बाद में गंतर ने माइक लेके कहा कि वोग अंडिफीड़ेड है, मैं सबसे बड़ा चैंपियन हूँ, गंतर ने कहा कि बैटल रोयल मैश देखने को मिलेगा और इसके विनर को इंटर कॉंटेनेटल चैंपियनशिप के लिए आगे मैश लड़ने का मौका दिया जाएगा और मैं इंटर कॉंटेनेटल चैंपियनशिप के लिए नमबर वन कंटेंडर बैटल रोयल मैश देखने को मिला इस मैच में अकीरा टोजावा, बैरन कॉर्बिन, डेक्स्टर लोमेस, मनसूर, जेडी मैक डॉनल, डॉल जिगलर, मैट रिडल ये सब हमें देखने को मिले, अ जेडी ने रिंग साइड पर बुरी तरह से अटेक कर दिया और उनकी हालत खराब करके रख दी, वाइकिंग राइडर्स भी इस मैच का पार्ट थे, उन्होंने सैडरिक अलेक्जेंडर को बाहर करा, बाद में वाइकिंग राइडर्स और अलफा अकेडमी भी अलिमिनेट ह ब्रॉंसन रीड ने इसका फायदा उठाया और उनको अलिमिनेट कर दिया, अब एंड में बचेते मुस्तफा अली, ब्रॉंसन रीड और रिकोशे, एंड में ब्रॉंसन ने रिकोशे को अपने कंदे पर उठाया हुआ था, तब ही यहाँ अली ने टॉप रोप से ड्रॉप कट करती हैं, वो यहाँ पर Tris Stratus को ले करके जादा बात करती हैं, उन पर ही फोकस था यह सेग्मेंट, वो बताती हैं कि Lita और Tris Stratus से उन्होंने help मांगी थी, बैक के लिंच ने यह भी कहा कि Lita मेरे लिए काफी यादा अच्छी साबित हुए लेकिन Tris Stratus ने मुझे धो गलती करती हैं, और उनने Tris Stratus को थेंक्स कहा क्योंकि उन्हें धोका मिलने से कई चीजों के बारे में जानने का मौका भी मिला, अब बैक के लिंच का Tris Stratus पे एक धम से गुस्ता फूटा और उनने बोला, नाइट ओफ चैंपियन के लिए Tris Stratus को मैच के लिए चैलेंज दिखा, I think last week भी इन दौनों सूपरस्टार के बीच मैस देखने को मिला था, खेर, रेहा रिपली, रिंगसाइड मौझूद थी, जैवियर ने अच्छे से जेब कत्रे की धुलाई करी, वहीं रेहा रिपली ने डॉमनिक को काफी मौकाओं पे बचाया, मैच के एंड में ज लोकल जॉबर्स के खिलाफ, वीर और सांगा ने जम के इस मैच में जॉबर्स की धुलाई करी, डॉमनिक कर एक तरह से मैच में और मैच जीत भी लिया, मैच के बाद जिंदर मगल ने कहा कि वह राच करेंगे, राच वह जल्दी रॉक को चलाएंगे और चैंपियन भी बने अब देखते हैं, डब डबल लई इंडियन सूपरस्टार को कब तक शो करती है, बैक स्टेज कैविन ओवन्स और सैमी जैन बात कर रहे थे, तब ही वहाँ इम प्रीमियम ने एंट्री करी, कैविन ओवन्स ने गुस्टे में आकर नेक्स वीक उनके अगेंज सिक्स में टेक बैकलाइश 2023 में ब्रॉक अपनी जीत को लेकर के बात करी, कॉडी रूट्स ने कहा कि लैसनर 99% रोस्टर से बैतर हैं, लेकिन बैकलाइश में वो खुद को कॉडी रूट्स से बैतर नहीं साबित कर पाए, कॉडी रूट्स ने कहा कि अगर वो 20 सेकंड में भी ब्रॉक को हर कॉडी रूट्स ने साफ तोर पर लेसनर को एक तरह से वार्निंग भी देडा ली, अब भाई कॉडी रूट्स कितनी बात करते हैं, हर वीक कुछ ना कुछ ना कुछ भाई प्रोमों में सेग्मेंट बोलने को होता है, अब ये लगातार हर वीक दिखता है ना, तो कहीं ना क जीत लिया, वो जीत के बाद स्टेश पर थी, तब ही रॉंडा रॉजी और शाइना बैसलर में आके उन पर अटेक करा और टेक टीम टाइटल लेने का दावा भी कर दिया, अब बैक इस्टेश पॉल हिमन इंप्रीमियम के साथ हाथ मिलाते हुए दिखाई दिये, अब अच्छी शुरुआ तो इस मैच की जिसमें कैवनों सो सैमी जन ने बैलर और खास करके डैमियन प्रीज को अच्चे से खर्चा पानी दिया, वही डॉमनिक और रेयर रिप्ली ने इंटरब करा, तो रैफरी ने ये देख लिया और दौनों को वहां से चलता कर दिया, ये स् इन दौनों टीम के बीच मैं, अब यहां in premium भी ringside enter हो जाते हैं, काविन उवन सिस्टनर दे के pin करते हैं, तो रैफरी को ये अपनी side फसा लेते हैं, सैमी जन हैन हलव किक दे के pin करते हैं, तो फिर से referee को in premium आपनी side फसा लेते हैं, अब गन्तर सैमी जन को interrupt करते हैं, फाइद लेकर के कॉंट्रेक साइनिंग सेग्मेंट भी देखने को मिलेगा वहीं पॉल हिमन ने कैविन ओवन्स और सैमी जैन के अगेंस्ट इम प्रीमियम और जज्मेंट देगो कर दिया है मतलब कि एक तरह से रोमन रोइंस के कबजे में हो गए है ये सारी टीम है और कैविन ओवन्स और सैमी जैन के अगेंस्ट दिखाई दे रहे है उसी का खामियाजाद Kevin Owens तो Sammy Zen को ठाना पड़ा उनको हार मिली है, चीटिंग से मिली है लेकिन हार मिलती भी दिखाई दी है वहीं बात करें कॉड़ी रूट्स की तुनों ने Brock Lesnar को एक तरह से warning दे दिये रॉका सबसे आधा बोलने वाला सूपसार वही कॉड़ी रूट्स ही है क्योंकि हर वीक कुछ ना कुछ ना कुछ बाइसा बोलने को कॉड़ी रूट्स पर होता है ऐसा कभी नहीं होता कि कॉड़ी रूट्स बिना बोले निकल जाए रिंग से अब एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूब बताएगा अभी की वीडियो में इतना ही पसंद आया तो लाइक को शियर करें और इस तरह एक इंटरसिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आकन को प्रेस करें बलताएगा नेक्स वीडियो में फेंक यू